मैं Shukla sir एक बार फिर से नए वीडियो के साथ आ गया हूँ। आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं और जिन बच्चों ने हमें कमेंट्स किया है उनके लिए भी मैं ढेर सारी शुभकामनाएं देना चाहता हूं, और जिन्होंने सब्सक्राइब किया है हमारे चैनल को उनको एक बार फिर से thank you very much, क्योंकि आप लोगों की वजह से अब हम एक और नया सीरीज़ जोड़ने जा रहे हैं और वो है CBSE की ये बुक। ये CBSE की बुक्स बाइबल है। अगर कोई भी बच्चा इसे पूरा ढंग से सॉल्व कर लेगा तो वो पूरे का पूरा रिजल्ट ला सकता है, पूरे में पूरा, अर्थात 100 ऑन 100। तो आज हम आज इस बुक का टॉपिक लिए हैं trigonometry, और उस trigonometry के कुछ सम सॉल्व करेंगे। एक्सरसाइज इस बुक में है 8.1 और 8.1 एक्सरसाइज का हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो आप देखिए कि पहले मैं 6 फॉर्मूले आप लोगों को ब्रशअप के लिए यहाँ बता देता हूँ। आपके पास एक right angle triangle है और हम इसके पहले एक trigonometry पे कंप्लीट वीडियो दे चुके हैं, जिसे देख करके आप लोग पूरा फार्मूला समझ सकते हो। अब ये अगर थीटा है तो हम साइन थीटा के बारे में बात करेंगे। तो साइन थीटा का फार्मूला होता है opposite side, opposite side upon hypotenuse. देखिए यहाँ मैं बताना चाहूँगा कि 90 डिग्री के सामने का साइड hypotenuse होता है और थीटा के सामने का साइड जो होगा वो अपोजिट साइड बोला जाएगा। और थीटा से जो 90 डिग्री को ज्वाइन करेगा, जहां के लाइन के साथ मैं डॉट बना रहा हूं, उसे हम एडजेसेंट साइड कहेंगे। ये एडजेसेंट साइड हो जाएगा और ये अपोजिट साइड होगा। हम थीटा के व्यू में अगर देखते हैं तो, तो आप सभी जानते हैं कि trigonometry में 6 रेशियो होते हैं। पहला होता है साइन और दूसरा कॉस थीटा होता है। कॉस को हम एडजेसेंट साइड अपॉन hypotenuse कहते हैं। तीसरा tan थीटा होता है, third one is tan theta, और इसको हम opposite side upon adjacent side बोलते हैं। अब बचे हुए जो 3 हैं उनको हम यहाँ पे लिख रहे हैं। टेन का जो रेसिप्रोकल है वो कॉट होता है और इसका फार्मूला हो जाएगा adjacent side upon opposite side, ठीक है। और कॉस का जो है वो सेक होगा, सेक थीटा, तो hypotenuse अपॉन adjacent side हो जाएगा ये, ठीक है। और इसके बाद में है कोसेक थीटा, तो कोसेक थीटा साइन का होता है, तो इसे हम hypotenuse, हाइपो शॉर्ट में हम लिख रहे हैं सब जगह पे, अपॉन अपोजिट साइड कहते हैं। ये सिक्स फार्मूले आज हमारा एक्सरसाइज के लिए होंगे, इनको हम याद रखेंगे, ठीक है। ये सिक्स फार्मूला है। exercise 8.1 हम ले रहे हैं और ये NCERT की बुक है जिसे आप लोग देख सकते हैं। हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम में हमारा क्लास होगा। It means दोनों मीडियम के बच्चे इसे आसानी से सीख पाएंगे। बच्चों, आप लोगों को मैं बता दूं कि अगर मैं ये थीटा यहाँ पे रख दूंगा तो हमारा अपोजिट साइड बीसी हो जाएगा और एडजेसेंट साइड एबी हो जाएगा। एंगल के व्यू से हमारा अपोजिट साइड और एडजेसेंट साइड बदलता रहता है, इसलिए आपको ध्यान में रखना होगा। एक बात जो हमेशा फिक्स है वो है 90 के सामने वाला साइड, जिसको हम hypotenuse कहते हैं। बाकी चीज़ें बदलेंगी, जिसको आप एंगल लोगे उसके सामने वाला साइड अपोजिट साइड बोला जाएगा और उस एंगल को 90 डिग्री के साथ ज्वाइन करने वाले साइड को आप एडजेसेंट साइड बोलेंगे। अब आते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन है exercise 8.1 का हमारे पास में। इन ट्रायंगल ABC, आपके पास एक ट्रायंगल ABC है, right angle at B, right angle B पर बना हुआ है और बताया गया है कि AB is equal to 24 centimetre, BC is equal to 7 centimetre. Determine sine A, cos A, sine C, cos C. Okay, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें एक ट्रायंगल बनाना चाहिए, right angle triangle. अब हम राइट, right angle triangle एक बनाते हैं। ये हमारा हो गया right angle triangle, ठीक है। ये 90 डिग्री, तो इसमें दिया गया है 90 degree right angle at a B, तो ये बी हमारा हो गया, ये ए बी सी, ये हमारा right angle triangle बन गया। उसने ए बी दिया गया है मुझे 24 सेंटीमीटर, ये हमारा 24 हो गया सेंटीमीटर, और बी सी दिया गया है 7 सेंटीमीटर, तो हम बी सी यहाँ पे 7 सेंटीमीटर ले लेंगे। अब सबसे पहले हम यहाँ पे hypotenuse फाइंड आउट करेंगे, ठीक है बच्चों। hypotenuse कैसे पता किया जाता है? ये right angle triangle है, तो right angle triangle में हम लोग पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करते हैं। I hope कि आप सभी लोग पाइथागोरस थ्योरम अच्छी तरीके से जानते होंगे। पाइथागोरस थ्योरम में क्या होता है, hypotenuse का square is equal to side one square plus side two square. जैसा कि हम यहाँ समझा रहे हैं, थोड़ा सा लिखने का तरीका आपके एग्जाम में ऐसा होना चाहिए कि in triangle A B C comma angle B is equal to 90 degree, therefore by Pythagoras थ्योरम आप क्या लिखेंगे, ए सी स्क्वायर। देखो यहाँ पे ए सी क्या है आपका, hypotenuse है, तो ये हाइपो हो गया, ये फिक्स रहेगा, is equal to side one that is A B square plus B C square. तो हो गया हमारे पास में ए बी स्क्वायर के जगह पे 24 का स्क्वायर प्लस बी सी के जगह पे 7 का स्क्वायर, तो ये हमारा 576 हो जाएगा, 24 का स्क्वायर 576 प्लस 49। तो इसे अगर आप प्लस करते हैं तो I think so ये 625 होगा, because 9 plus 6 is 5, 1 carry, 7 plus 1 8, 8 plus 4 2, 2 हो जाएगा, ये 625 हो जाएगा। तो ए सी स्क्वायर आपके पास में 625 हो जाएगा। So A C is equal to under root 625। So A C is equal to आपके पास में आ जाएगा 25 सेंटीमीटर। ये आपने यूनिट के साथ लिख दिया, यहाँ हो गया आपका 25 सेंटीमीटर। अब तीनों साइड आपको मिल चुके हैं। तीनों साइड मिलने के बाद अब आपको क्या करना होगा, आप पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है इस बुक में कि साइन ए और कॉस ए हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो साइन ए का फॉर्मूला होता है, यहां देखिए, sine A is equal to opposite side upon hypotenuse. तो अपोजिट साइड हमारा क्या है, ए, ए एंगल ना, क्योंकि साइन ए यहां पे लिखा गया है तो ए एंगल को लेंगे आप, ए का अपोजिट हो जाएगा 7, तो ये होगा 7 और hypotenuse 25, तो ये 25 हो गया। तो पहला आंसर आपका साइन ए का मिल चुका है आपको, ठीक है, sine A is equal to seven upon twenty five. दूसरा था कॉस ए, तो cos A is equal to adjacent side upon hypotenuse, ऐसा लिखा गया है। तो एडजेसेंट साइड क्या है यहाँ पे, ए का एडजेसेंट साइड मैंने कहा था कि जो 90 को जोड़ने वाला है, तो 24 अपॉन hypotenuse 25 हो जाएगा ये। तो cos A is equal to 24 upon 25 हो गया। तो पहला जो क्वेश्चन था वो आपका क्लियर हो चुका है। अब दूसरे क्वेश्चन के बारे में हम बात करेंगे। इसी में दिया गया है साइन सी कॉस सी। अब देखो आपका एंगल बदल रहा है, मैंने आपको कहा था कि जब एंगल आपका बदलेगा तो पोजीशन ऑफ साइड भी बदल जाएगी। Sine C, sine C is equal to, formula तो वही रहेगा, अपोजिट साइड अपॉन hypotenuse. तो भाई साइन सी यहां पे क्या होगा, सी का अपोजिट साइड अब देखना पड़ेगा, तो सी का अपोजिट साइड तो ए बी हो जाएगा, तो यहां पे 24 लिखोगे, hypotenuse तो फिक्स है 25, ये आंसर आ गया। अब इसका एक और है सेकंड का कि कॉस सी, तो कॉस सी क्या हो जाएगा बच्चों, Formula adjacent side upon hypotenuse. तो एडजेसेंट साइड क्या हो जाएगा कॉस सी का, सी का देखो एडजेसेंट ये हो गया सेवन, तो सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, hypotenuse ट्वेंटी फाइव फिक्स रहेगा। तो इस तरीके से हमने पहला क्वेश्चन कंप्लीट किया। अब हम क्वेश्चन नंबर टू की तरफ आएंगे और टू में देखेंगे कि क्या दिया गया है। आप लोग इसको अगर कॉपी करना चाहते हैं तो पॉज करके कॉपी कर सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, exercise 8.1। हम लोग ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज और ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूलेज को सॉल्व करके कर रहे हैं, ठीक है। जिन लोगों ने फॉर्मूला नहीं लिखा है वो पॉज करके ये फॉर्मूले लिख लेना। अब हम फॉर्मूले को भी रफ करेंगे और अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू लेंगे। एंड I hope कि क्वेश्चन नंबर टू आप लोगों को समझ में आएगा। जिन लोगों को नहीं आता है समझ में वो हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर के लिख सकते हैं और वो पर्सनली मेल कर सकते हैं हमें। Find tan P minus cot R, हमें tan P और cot R पता करना है। फिगर आपको दिया गया है, फिगर आपका ऐसा है, ये देखिए ये बुक में फिगर बना हुआ है। हम पेज नंबर पर हैं 181 पेज नंबर पर, एक्सरसाइज 8.1, उसका क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व कर रहे हैं, जो कि इंपॉर्टेंट भी है। ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसे तैयार करके रखिए। ये 12 सेंटीमीटर हो गया, ये 13 सेंटीमीटर हो गया, और इसमें जो थर्ड साइड है क्यू 90 डिग्री बना हुआ है, ये क्वेश्चन मार्क है, ये नहीं दिया गया है। और हमें फाइंड आउट क्या करना है, tan P minus cot R. Find tan P minus cot R, ये आपको पता करना है, tan P minus cot R. Simple सी बात है, वापस हम पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे। पाइथागोरस थ्योरम क्या था, बाय पाइथागोरस थ्योरम इस ट्रायंगल में अगर अप्लाई करोगे तो P R square is equal to P Q square plus Q R square होगा। तो पी आर स्क्वायर क्या होगा, थर्टीन का square is equal to P Q हमारे पास ट्वेल्व है, ट्वेल्व का square plus Q R square, Q R square नहीं दिया गया तो हम उसको ऐसे ही रखेंगे। थर्टीन का square one sixty nine is equal to one forty four plus Q R square. तो ये one sixty nine minus one forty four is equal to Q R square हो जाएगा। माइनस करोगे तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। Q R square is equal to twenty five, so under root twenty five is equal to Q R square, five is equal to Q R हो जाएगा। अब आपके पास में क्यू आर फाइव सेंटीमीटर हो गया, तो यहाँ आप फाइव सेंटीमीटर लिख लीजिए। अब फाइंड आउट क्या करना है दोस्तों, हमें फाइंड आउट करना है tan P minus cot R. तो tan P पहले हम पता कर लेते हैं। Tan P is equal to opposite side upon adjacent side. तो अपोजिट साइड क्या है आपके पास में? अपोजिट साइड है यहाँ पे देखो tan P, तो P से आपको देखना पड़ेगा, तो P का अपोजिट तो हो गया QR, that is 5 upon adjacent side क्या होगा PQ। PQ कितना है अपने पास 12 सेंटीमीटर, सो कीप there 12। तो tan P आपके पास में आ गया 12 अपॉन 5। अब आपको क्या पता करना है? कॉट आर, तो ठीक है कॉट आर पता करो। तो कॉट आर अब ये एंगल हो गया, यहां से कॉट का फार्मूला क्या होता है? Adjacent side upon opposite side. तो कॉट आर के लिए आप क्या करोगे? एडजेसेंट साइड, एडजेसेंट साइड क्या हो जाएगा हमारे पास में? आर का 5 होगा, क्योंकि मैंने कहा था 90 डिग्री और एंगल उन दोनों को ज्वाइन करने वाला साइड होता है एडजेसेंट साइड, 5 अपॉन 12 हो जाएगा। देखिए आपका ये भी 5 अपॉन 12 आया और ये भी 5 अपॉन 12 आया, तो फाइनली आपसे पूछा गया था tan P minus cot R, तो क्या हो जाएगा, आप क्या लिखोगे 5 अपॉन 12 माइनस 5 अपॉन 12, तो रिजल्ट आपका आएगा 0। आंसर क्या होगा? 0। क्यों आंसर 0 हुआ? कट हो गया प्लस माइनस, या फिर इसमें से ये माइनस हुआ तो आपका ये आ गया रिजल्ट। ठीक है, ये हो गया क्वेश्चन नंबर 2। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 3 सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 3 क्या है, चलो देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 कह रहा है कि sine A is equal to three upon four, it means sine A का वैल्यू आपको दी, दे दिया गया। मतलब अगर आपके पास एक right angle triangle है तो अपोजिट साइड और hypotenuse आपको मिल गया। Calculate cos A and tan A, आपको कॉस ए और टेन ए पता करना है। इसे हम फार्मूला से भी सॉल्व कर सकते हैं और हम ट्रायंगल बना करके भी। आपके बोर्ड में ट्रायंगल बना करके सॉल्व किया गया है तो हम उसको वैसे ही सॉल्व करते हैं जैसा कि आपको एग्जाम में सॉल्व करना है। Let's see question number 3। जो बच्चे अभी स्टार्ट किए हैं हमारे वीडियो को देखना, वो हमारे चैनल पे जा सकते हैं और चैनल पे जा करके ढेर सारे इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। वहाँ पे हर एक बोर्ड और हर एक एग्जाम्स के और मोटिवेशनल वीडियोस भी आपको देखने को मिलेंगे जो आपको मोटिवेट करते रहेंगे और सफलता मिलेगी आपको, आप सक्सेस हो पाएंगे। क्वेश्चन नंबर 3 में दिया गया है sine A is equal to three upon four, sine A is equal to three upon four. Okay, calculate cos A and tan A. हमें कैलकुलेट करना है Calculate cos A and tan A, ठीक है, cos A tan A find out करना है। सो सोल्यूशन अगर हम इसका बनाएं तो सोल्यूशन ऐसा होगा कि sin A is equal to three upon four, therefore opposite side of angle A upon hypotenuse is equal to three upon four. Let in triangle ABC angle B is equal to 90 degree, क्योंकि यहाँ A दिया गया है ना, तो A को 90 मत लेना, B आपका 90 हो गया, ऐसे हो जाएगा एक ट्रायंगल आपके पास में, ये ट्रायंगल हो गया A B C, B is 90, ऐसा ट्रायंगल बन गया। तो देखो अपोजिट ऑफ A, तो A का अपोजिट क्या है 3, तो यहाँ 3 लिखोगे, hypotenuse 4, तो ये आपका 4 होगा, hypotenuse 4। Calculate cos A and tan A find out करना है, ठीक है। देखो बच्चों, ये आपका रेशियो है, अगर ये रेशियो है तो डायरेक्टली मैं 3 और 4 नहीं लिख सकता, तो क्या करूंगा मैं बोलूंगा लेट कॉमन मल्टीपल बी के, तो आपका AC जो आएगा जो कि hypotenuse है वो 4k हो जाएगा, कॉमा BC जो आएगा वो 3k हो जाएगा। अब आप इसे 4k और 3k लिख सकते हो। पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करके हमें AB फाइंड आउट करना चाहिए। So in triangle angle B is equal to 90 degree, therefore AC square is equal to AB square plus BC square. तो ये हो गया AC square is equal to AB square plus BC square. So AC आपका हो जाएगा 4k square is equal to AB, तो AB square plus BC आपके पास में है 3k का square. So 16k square is equal to AB square plus 9k square. So 16k square minus 9k square is equal to AB square. तो आपके पास में आ गया 7k square is equal to AB square. तो under root seven k square is equal to A B, तो A B is equal to हो गया आपका रूट सेवन के, ये आपका ए बी आ गया। A B is equal to root seven k. तो कॉस ए आपका क्या था, cos A is equal to adjacent side upon hypotenuse. तो क्या हो जाएगा, एडजेसेंट साइड में क्या रखोगे, root seven k upon hypotenuse four k, k k get cancel, तो कॉस ए का वैल्यू आपको मिल गया रूट सेवन अपॉन फोर। अब आपको फाइंड आउट करना है कॉस, सॉरी टेन ए। तो टेन ए कैसे फाइंड आउट करोगे, देखो टेन ए का फार्मूला क्या होता है, opposite side upon adjacent side. ठीक है, तो tan A is equal to A का अपोजिट साइड क्या हो गया, three K, so you can keep over there three K and adjacent side root seven K, तो रूट सेवन के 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 गेट कैंसिल, आपका फाइनल आंसर आ गया थ्री अपॉन रूट सेवन। ये दोनों हो गए आपके सॉल्व। इस प्रकार से हम क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3 सॉल्व कर दिए हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। अगर जिन लोगों ने अभी हमारे चैनल को ज्वाइन किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले दिनों में CBSE का कंप्लीट सोल्यूशन आपको दिखाई देगा। अदर वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल्स पे जा सकते हो। हमारे चैनल्स का नाम है bateshwar Shukla. यहाँ से आपको काफ़ी ज़्यादा वीडियोस और आईआईटी जेई और मेंस के भी धीरे-धीरे वीडियोस मिलने लगेंगे। So thank you very much for watching this videos. Please subscribe this channel to get more and more information about education. Thank you very much.